नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना DEEPAK KUMAR और सफलता का अमृत भाग दो, क्यों पाँच प्रतिशत लोग ही अपने काम के चैंपियन होते हैं। आ, इस बुक की एम पी थ्री ऑडियो सीरीज़ में आपका स्वागत है और पहले आठ पार्ट्स को आपने इतना रिस्पेक्ट दिया, उसके लिए हम सभी आपके शुक्रगुजार हैं। मैं द ब्रेन ओपनर्स की पूरी राइटिंग टीम दीपक शर्मा, अजय गोदारा और रविंदर सिंह की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। और चलिए हम आज चैप्टर 81 से चैप्टर 90 के बारे में बात करते हैं। चैप्टर 81, विश्वास की शक्ति। जिस आदमी को विश्वास होता है कि वह कोई काम कर लेगा, उसे हमेशा उस काम को करने का तरीका सूझ ही जाता है। सभी संबंधों का आधार विश्वास ही होता है। जिस काम में आपकी आस्था है वही काम आपको सफलता देगा। स्वामी विवेकानंद। आप खुद पर शक कर सकते हो पर आपको बनाने वाले ईश्वर पर नहीं। हमारे विश्वास ही हमारे जीवन की दिशा निर्धारित करते हैं। आप किस चीज़ को सही मानते हो और किसे गलत, इसी बात से आपके जीवन की खुशियां और दुख तय होते हैं। हमें कभी कोई व्यक्ति परेशान नहीं करता, हमें उस व्यक्ति पर किया गया विश्वास परेशान करता है। आप खुद पर शक करके कुछ हासिल नहीं कर सकते। आप खुद पर विश्वास रखकर आप अविश्वसनीय परिणाम हासिल कर सकते हो। लोग हार जाते हैं क्योंकि वे विश्वास कर लेते हैं कि हम हार गए हैं। आपके विश्वास आपका जीवन बना भी सकते हैं और तबाह भी कर सकते हैं। चैप्टर 82, इरादों की शक्ति। जहां इच्छा प्रबल होती है वहां कठिनाइयां कभी प्रबल हो ही नहीं सकती। निकोलो मैकियावली के शब्द। हमें हमारे इरादों के मुताबिक ही परिणाम मिलते हैं। बुलंद इरादे हमेशा बेहतरीन सफलता की नींव होते हैं। आपके इरादों से ही आपका मूल्यांकन होता है। आपके इरादे आपकी समझ से विकसित होते हैं। सच्चे मन से जो इरादा रखते हैं वो आप तक जरूर पहुंचता है। प्रकृति हमें हमारे इरादों के हिसाब से ही सफलता या असफलता देती है। मजबूत इरादे पक्की सफलता, कमजोर इरादे पक्की असफलता। आप हर वो चीज पा लेते हो जिसे पाने का आप सच्चा इरादा कर चुके होते हो। जब तक इरादा सच्चा नहीं होगा आत्मविश्वास भी नहीं आएगा। चैप्टर 83, महान विचारों की शक्ति। हर चीज की शुरुआत एक विचार से होती है। विचार बीज की तरह हैं। विचारों से पैदा होने वाले कर्म पौधों की तरह हैं। एक सही विचार आपको कभी गलत परिणाम नहीं देता। अच्छे विचार ही इतिहास में अपना नाम दर्ज कराते हैं। महान व्यक्ति महान विचारों से प्रेरित होते हैं। छोटे व्यक्ति छोटे विचारों से प्रेरित होते हैं और महान विचारों पर हंसते हैं। आपके विचारों को समझकर ही कोई आपका दोस्त या दुश्मन बनता है। जो व्यक्ति आपके विचारों का सम्मान करता है वह कभी आपको छोटा महसूस नहीं कराएगा। हमेशा नए विचारों का खुले दिल से स्वागत करिए। जो आपके महान विचारों के आगे सच्चा समर्पण करते हैं सफलता उन्हीं को मिलती है। जो अपने महान विचारों के आगे सच्चा समर्पण करते हैं सफलता उन्हीं को मिलती है। चैप्टर 84, धन्यवादी हृदय ग्रहण करना, पावर ऑफ ग्रैटिट्यूड। ईश्वर का धन्यवाद करना ना भूलें। जीवन में सब कुछ ऐसा है जो एक सौगात से कम नहीं है। धन्यवादी हृदय आपको जीवन के जीवन में सच्चाई के करीब ले जाता है। अपने हर रिश्ते के लिए ईश्वर का धन्यवाद दीजिए, प्रकृति का धन्यवाद दीजिए, अपने आलोचकों का धन्यवाद कीजिए, अपने माता पिता का धन्यवाद कीजिए। धन्यवादी हृदय आपको पवित्र बनाए रखता है। कहिए, हे ईश्वर, आपको हर नियामत के लिए खुले हृदय से धन्यवाद। आज से ही धन्यवादी हृदय ग्रहण कीजिए। यह सफलता और शांति का सबसे कम बताया गया नुस्खा है। धन्यवादी हृदय पवित्र और नेक आत्मा की पहचान है। आँखें बंद कीजिए और परमेश्वर का शुक्रगुजार बनिए। शुक्रिया अदा कीजिए इतना खूबसूरत जीवन देने के लिए और खुद महसूस करिए जीवन कितना खूबसूरत है। चैप्टर 85 उत्सुकता का सिद्धांत, पावर ऑफ़ क्यूरियोसिटी। बिज़नेस में सफलता का रहस्य कोई ऐसी चीज़ जानना है जिसे कोई दूसरा नहीं जानता। एरिस्टोटल ओनासिस के शब्द, मुझे कुछ भी, मुझमें कुछ भी विशेष नहीं है। हाँ, मैं जुनून की हद तक उत्सुक व्यक्ति हूँ, अल्बर्ट आइंस्टाइन। हम तब तक खुद के बारे में नहीं जानते जब तक हम कोई भी काम शुरू ही नहीं करते। हम सभी में बहुत से ऐसे हैं जिन्होंने बहुत कुछ सिर्फ़ उत्सुकता की कमी की वजह से खो दिया। जब तक आप कोई मुश्किल काम करेंगे ही नहीं, आपको आपकी ताकत का पता कैसे चलेगा? उत्सुक बने रहकर आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। लीडर्स हमेशा सीखने वाले बनते हैं। सीखने वाले हमेशा उत्सुक व्यक्ति होते हैं। कुछ ना करने से कुछ नहीं आएगा। जीवन में कुछ पाना है तो सीखना तो पड़ेगा ही। पूछने और उत्सुक मस्तिष्क से हमेशा लाभ होता है। जो पूछता है उस पर लोग एक बार हँसते हैं, पर जो नहीं पूछता उस पर हमेशा उसका ईमान हंसता है। चैप्टर 86 व्यक्तिगत विकास का सिद्धांत, पावर ऑफ़ पर्सनल डेवलपमेंट। जिस चीज़ को आपने व्यक्तिगत विकास से हासिल नहीं किया, उसे बनाए रखना मुश्किल होता है। जिम रॉन के शब्द, आयु का बढ़ना निश्चित है, पर आपका व्यक्तित्व विकास आपका चुनाव है। स्कूली शिक्षा आपको रोज़गार देती है, खुद की शिक्षा आपको दूसरों को रोज़गार देने की काबिलियत देती है। अच्छे लोग हमेशा खुद को मज़बूत बनाते रहते हैं, कन्फ्यूशियस। सच्ची सफलता खुद का निरंतर विकास करने में है। दुनिया को बदलने से पहले हमें खुद को बदलना पड़ता है। आपकी आमदनी शायद ही आपके व्यक्तित्व विकास से आगे निकलती है, जिम रॉन। जितना मेहनत आप काम पर करते हैं, उससे ज़्यादा मेहनत खुद पर कीजिए और आप आप आश्चर्यजनक परिणाम हासिल करेंगे। जीवन में आप कहीं तक भी जा सकते हैं, क्योंकि जब तक जीवन है, आपका व्यक्तिगत विकास संभव है। व्यक्तित्व विकास की शक्ति को कम समझने की भूल एक महान आदमी कभी नहीं करता। चैप्टर 87 प्रस्तुतिकरण का सिद्धांत, पावर ऑफ़ प्रेजेंटेशन। हम सभी अपने विचारों की प्रस्तुति देते हैं। जितना सरल और बेहतर हम अपने व्यक्तित्व को समझाते हैं, उतना ही लोग अच्छे से हमें समझ पाते हैं। आप जाने अनजाने में अपने व्यक्तित्व के सेल्समैन हैं। एक अच्छा सेल्समैन अपने बातचीत के तरीके को और अपनी सामान से जुड़ी जानकारी को बढ़ाता रहता है। उसी तरह आप भी अपने व्यक्तित्व के बारे में अपना ज्ञान बढ़ाते चलिए। जितना ज़्यादा प्रस्तुति देंगे, उतना ज़्यादा आपकी प्रस्तुति दमदार होती चली जाएगी। आप हर स्थान पर खुद की प्रस्तुति दे रहे होते हो। ध्यान रखिए, आप खुद के बारे में आपका खुद के बारे में बताने का तरीका बहुत महत्व रखता है। आप खुद अपने व्यक्तित्व के ब्रांड एम्बेसडर हैं। सोचिए आप किस तरह की छवि बनाना चाहते हैं और किस तरह की छवि बना रहे हैं। आकर्षण का सिद्धांत उतना ही प्रभावशाली होगा जितना आपकी प्रस्तुति प्रभावशाली होगी। चैप्टर 88 संगति की, सॉरी, संगीत की शक्ति, पावर ऑफ़ म्यूज़िक। संगीत में जादुई शक्ति होती है। बिना संगीत के जीवन एक गलती के समान है। फ्रेडरिक नित्शे के शब्द, संगीत दुनिया को बदल सकता है क्योंकि यह इंसान को बदल सकता है। बोनो के शब्द, संगीत ब्रह्मांड की आत्मा है। लाओत्से, संगीत भावनाओं का सर्वश्रेष्ठ प्रकटीकरण है। लियो टॉल्स्टॉय, अच्छा संगीत आपकी भावनाओं को छूता हुआ आपके दिल तक पहुँचता है। संगीत एक बेहतरीन शिक्षक है। अच्छा संगीत हमेशा अनमोल एहसासों को जन्म देता है। संगीत के माध्यम से गहरे से गहरे जीवन के पाठ भी हम सरलता से समझ जाते हैं। संगीत जीवन का अनमोल उपहार है। संगीत के बिना जीवन की कल्पना भी मुश्किल है। चैप्टर 89 स्वास्थ्य का सिद्धांत। तुम्हारा यह शरीर, यह जीवन भगवान की अमानत है, इसे बिगाड़ो मत। अरस्तु के शब्द। जिस व्यक्ति के पास व्यायाम के लिए समय नहीं है, वह बीमार होने का समय खुद ही निकाल लेगा। सबसे पहली संपत्ति आपका स्वास्थ्य है। हमारा शरीर हमारी आत्मा का मंदिर है। भोजन करना एक जरूरत है, संतुलित भोजन करना एक कला है। अपने शरीर का सम्मान कीजिए क्योंकि आपके हर सुख दुख में आपके साथ रहता है। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान केंद्रित कीजिए क्योंकि अच्छे स्वास्थ्य के बिना कोई चीज अच्छी नहीं लगती। अच्छे स्वास्थ्य का कोई नुकसान नहीं है, ठीक उसी तरह बुरे स्वास्थ्य का कोई फायदा नहीं है। अपने खाने पीने की आदतों का विश्लेषण कीजिए। आज से ही बेहतर स्वास्थ्य बनाए रखने का संकल्प लीजिए। चैप्टर 90 रुचि का सिद्धांत। मैं अपने भविष्य में बहुत रुचि रखता हूं क्योंकि अपना आने वाला सारा वक्त मैं वहीं गुजारने वाला हूं। चार्ल्स कैटरिंग के शब्द। इंसान को दो ही चीजें चलाती हैं, उसका डर या उसकी खुद की रुचि। नेपोलियन बोनापार्ट के शब्द। अपनी रुचि का अनुसरण कीजिए और जीवन का भरपूर आनंद लीजिए। आप जीवन में जितनी ज्यादा रुचि लेंगे यह उतना ही रोमांचक बनता जाएगा। जब आप उन कामों को करते हैं जिनसे आपको खुशी मिलती है तो आप अपनी खुशी को कई गुना बढ़ा लेते हो। अपने आनंद का अनुसरण करके आप समाज में सर्वश्रेष्ठ योगदान दे सकते हो। आप नए नए कामों और क्षेत्रों के व्यक्तियों के साथ समय बिताएँ, आप पाएँगे आपका आनंद आश्चर्यजनक रूप से कई गुना हो गया है। जीवन में सबसे महत्वपूर्ण बात है आप जीवन को किस नजरिए से देखते हो। आनंदपूर्ण जीवन सफल जीवन का ही दूसरा नाम है। आपका दिल अगर खुश है तो हर दिन आपको नए नए अवसर प्रदान होंगे और आप ज्यादा खुश रहेंगे। Thank you.